हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Pabbly Hindi पे। तो आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है automatically reply to comments on YouTube videos. तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक होगा दोस्तों। तो आज के हमारे इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम अपने यूट्यूब चैनल पे जो हमारे वीडियोस है उन वीडियोस पे रिसीव हो रहे कमेंट्स को पे ऑटोमेटिकली रिप्लाई सेंड कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि मेरे को यूट्यूब चैनल है जहाँ पे मैं डेली बेसिस पे कई सारे वीडियोस पोस्ट करता हूँ एंड then जो यूजर्स मुझे उस वीडियोस पे कमेंट करते हैं मैं उनके कमेंट्स के रिप्लाई भी करता हूँ। अब क्योंकि नंबर ऑफ वीडियोस काफ़ी ज़्यादा है और नंबर ऑफ कमेंट्स उन वीडियोस से भी ज़्यादा है, तो मैनुअली इन सभी यूजर्स के कमेंट्स को जो है वो जो रिप्लाई करने का प्रोसेस है ये काफ़ी रेपिटेटिव और टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है। तो यहाँ पे अपनी टाइम और एनर्जी इन दोनों के बचाने के लिए और अपने यूजर्स के साथ, अपने व्यूअर्स के साथ जो मेरा पर्सनल इंटरेक्शन है कमेंट्स और रिप्लाईज के थ्रू, इसे बनाए रखने के लिए मैंने क्या किया, मैंने एक Automation सेटअप किया। अब आप मुझसे पूछेंगे कैसा Automation? तो एक ऐसा Automation दोस्तों जिससे जब भी मेरे यूट्यूब चैनल पे कोई मुझे नया कमेंट रिसीव होता है तो उस कमेंट के कंटेंट के बेसिस पे ऑटोमेटिकली एक रिप्लाई उस कमेंट पे शेयर हो जाता है, उस कमेंट का एक रिप्लाई ऑटोमेटिकली पोस्ट हो जाता है। अब कंटेंट जो है, अगर फॉर एग्जांपल मान लीजिए किसी यूज़र ने नाइस वीडियो कमेंट किया मेरे वीडियो पे, तो मैं उसे thank you message send करूंगा। किसी ने प्राइसिंग डिटेल्स पूछी अगर मेरे प्रोडक्ट की, तो मैं उसे मेरे प्राइसिंग डिटेल्स और उनके प्लान्स के बारे में बताऊंगा। या फिर किसी को कोई टेक्निकल इशू है तो मेरी जो हेल्प लिंक है या फिर जो मेरे जो मेरा फोरम है उसके लिंक मैं उस यूज़र के साथ शेयर करूँगा। अब इस तरीके का Automation सेटअप करने में एक छोटा सा प्रॉब्लम है कि यूट्यूब हमें डायरेक्टली इस तरीके का Automation सेटअप करने का कोई फीचर नहीं देता, और साथ ही साथ मार्केट में शायद ऐसा कोई एप्लीकेशन भी नहीं है जिसके थ्रू हम कुछ इस तरीके का Automation सेटअप कर सके। तो अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आज हम जिस सॉफ्टवेयर का यूज़ करेंगे उसका नाम है Pabbly Connect. Pabbly Connect basically एक Automation एंड इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है जिसकी हेल्प से हम यूट्यूब पे जो अपने अपने कमेंट्स रिसीव हो रहे हैं अपने व्यूअर से, उन कमेंट्स पे कुछ कंडीशंस के बेसिस पे ऑटोमेटिकली रिप्लाई कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो कंडीशंस हम ऐड करेंगे इस वीडियो में वो आप कुछ कीवर्ड्स होंगे जो अपने हमारे यूजर्स इस हमारे वीडियोस में कमेंट करते वक्त यूज़ करते हैं। तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं कि हम ये ऑसम सा Automation जिससे हम अपने YouTube Videos के कमेंट्स पे ऑटोमेटिकली रिप्लाई करते हैं ये कैसे सेटअप कर सकते हैं। और इस वीडियो में सिखाए जाने वाले Automation की सबसे खास बात यह है कि इस Automation को करने के लिए आपको किसी भी तरीके की कोडिंग या प्रोग्रामिंग नॉलेज का आना जरूरी नहीं है। एक नॉन टेक्निकल यूजर भी इस पूरे Automation को बहुत ही ईजिली सेटअप कर सकता है। तो चलिए पहले मैं दिखाता हूँ आपको इस Automation का, मेरे YouTube Videos के कमेंट पे ऑटो रिप्लाई सेटअप करने के इस Automation का एक रियल टाइम एग्जांपल मेरी अपनी स्क्रीन पे।
तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये मेरे यूट्यूब चैनल पे पब्लिश्ड एक वीडियो। तो जब भी कोई यूज़र मेरे इस यूट्यूब चैनल पे पब्लिश किसी भी वीडियो पे कुछ कमेंट करता है तो ऑटोमेटिकली उसके कमेंट करते ही कुछ ही मिनटों में हम उस यूज़र के कमेंट पे एक रिप्लाई सेंड कर देते हैं। तो यहाँ पे हम टेस्ट करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने ओपन कर रखा है एक दूसरे यूज़र का अकाउंट एंड then हम कमेंट करेंगे हमारी इस वीडियो पे। तो यहाँ पे मैं कमेंट करता हूँ, can I know about the pricing pricing details, just second, can I can I know about the pricing details, and post करता हूँ इस कमेंट को अपने एक यूट्यूब वीडियो पे। सो अभी अभी यहाँ पे मैंने एक यूज़र के अकाउंट से अपने यूट्यूब वीडियो पे कमेंट किया है जो है can I know about the pricing details. So यहाँ पे अभी कुछ ही मिनट वेट करते ही हम देखेंगे कि ऑटोमेटिकली इस कमेंट पे हम एक रिप्लाई सेंड कर देंगे। तो इसे हम एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं और वेट करते हैं कुछ ही मिनटों का। और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि दो ही मिनट वेट करते ही ऑटोमेटिकली जिस यूज़र ने मेरे यूट्यूब वीडियो पे यहाँ पे कमेंट किया था उससे प्राइसिंग डिटेल से रिलेटेड, उसके इस कमेंट पे हमने ऑटोमेटिकली एक रिप्लाई कर दिया है। तो ये रिप्लाई कहता है हेलो आकाश बिलकर, यानी कि कमेंट करने वाले यूज़र का name, please visit W W W dot Pabbly dot com for more details. So आप सोच रहे होंगे दोस्तों ये मैंने कैसे किया, कैसे मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे कमेंट करने वाले यूज़र को ऑटोमेटिकली कुछ ही मिनटों में उसके कमेंट पे एक रिप्लाई सेंड कर दिया। तो मैं आपको बता दूं, ये जो पूरा प्रोसेस है, ये जो पूरा Automation है अपने यूट्यूब चैनल पे ऑटोमेटिकली कमेंट्स के रिप्लाई सेंड करने का, ये मैंने सेटअप किया है तीन सिंपल स्टेप्स में, जिसमें हमारा फर्स्ट स्टेप है connect your YouTube account with Pabbly Connect. तो सबसे पहले हम जाएंगे Pabbly Connect में और वहां जाके हम अपना यूट्यूब अकाउंट Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करेंगे। उसके बाद आती है हमारी सेकंड स्टेप जो है collect recent comment data in Pabbly Connect. तो हमारी सेकंड स्टेप के लिए जो हमारे यूट्यूब चैनल पे रिसेंटली कुछ कमेंट्स रिसीव होंगे उसका डेटा हम Pabbly Connect में कलेक्ट करेंगे। फिर आती है हमारी थर्ड और फाइनल स्टेप जो है now set automatic replies on your YouTube comments. तो जो कमेंट हमें यहाँ पे रिसेंट कमेंट जो यूट्यूब से हमें रिसीव हुए हैं Pabbly Connect में, उन कमेंट्स के बेसिस पे हम यहाँ पे कुछ न्यू रूट्स, कुछ एक राउटर सेटअप करेंगे, कुछ न्यू रूट्स बनाएंगे अपने इस Automation में, इस पूरे वर्कफ्लो में, ताकि हम अपने यूट्यूब कमेंट्स का जो ऑटोमेटिक रिप्लाई का जो पूरा प्रोसेस है वो सेटअप कर सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस सिंपल से Automation को सेटअप करने का हमारा फर्स्ट स्टेप, और चलते हैं Pabbly Connect पे। तो सबसे पहले हम आएंगे अपने ब्राउज़र में और यहाँ सर्च करेंगे P A B B L Y Pabbly dot com. Pabbly dot com enter करते ही ये खुल चुकी है हमारे पास Pabbly की वेबसाइट। यहाँ हम हवर करेंगे प्रोडक्ट्स पे और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही ये खुल चुका है हमारे पास Pabbly Connect का लैंडिंग पेज। अब हमें यहाँ दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, एक है साइन इन, दूसरा है साइन अप फ्री। अब क्योंकि मेरा Pabbly Connect पे ऑलरेडी अकाउंट है तो मैं क्लिक करता हूँ साइन इन पे। आप साइन अप फ्री पे क्लिक करके दो मिनट पे अपना Pabbly Connect पे फ्री अकाउंट बना सकते हैं। इसके बाद हम नीचे जाएंगे Pabbly Connect पे और क्लिक करेंगे एक्सेस now पे।
एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही यहाँ पे हमारे पास खुल चुका है Pabbly कनेक्ट का डैशबोर्ड। यहाँ हम क्लिक करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो पे और देंगे इस वर्कफ्लो को एक नाम। तो एग्जाम्पल के लिए मैं इस वर्कफ्लो को नाम देता हूँ YouTube comments auto reply, YouTube comments auto reply, और क्लिक करता हूँ क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही यहाँ हम देख सकते हैं कि हमारे पास खुल चुका है हमारे पास यहाँ एक वर्कफ्लो, हमारा वर्कफ्लो। सो यहाँ पे इस वर्कफ्लो में हमें यहाँ दो टैब्स दिखाई दे रहे हैं, एक है ट्रिगर विंडो, दूसरी है एक्शन विंडो। तो आप सोच रहे होंगे ये ट्रिगर और एक्शन क्या है, तो मैं आपको बता दूं ट्रिगर और एक्शन बेसिकली वो जो कॉन्सेप्ट्स है, वो जो प्रिंसिपल्स है जिस पे ये पूरा Automation काम करता है। जिसमें ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, यानी कि जब ऐसा हो, और एक्शन कहता है डू दिस, यानी कि ऐसा करे, जब ऐसा हो ऐसा करे। तो आज के हमारे इस वीडियो के यूज़ केस के अकॉर्डिंग जब भी हमें अपने यूट्यूब चैनल पे एक नया कमेंट रिसीव हो तो ऑटोमेटिकली उस कमेंट का एक रिप्लाई उस कमेंट पे शेयर करे। तो सबसे पहले हम आते हैं अपने ट्रिगर विंडो की तरफ और यहाँ चूज ऐप पे सर्च करते हैं हमारा आज का एप्लीकेशन जो है यूट्यूब, यूट्यूब एंड देन यहाँ ट्रिगर इवेंट में हम यहाँ सेलेक्ट करते हैं new comment on a channel. तो हमारे चैनल पे जब भी कोई नया कमेंट रिसीव हो तो उसका डेटा यूट्यूब हमें Pabbly कनेक्ट पे सेंड करे। तो अपना ट्रिगर इवेंट सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ क्लिक करेंगे कनेक्ट पे, और कनेक्ट पे क्लिक करते ही Pabbly कनेक्ट हमसे कह रहा है अपना यूट्यूब अकाउंट कनेक्ट करने के लिए। तो हम आएंगे ऐड न्यू कनेक्शन पे और क्लिक करेंगे कनेक्ट विथ यूट्यूब पे। सो यहाँ पे Pabbly कनेक्ट हमसे पूछ रहा है अपना यूट्यूब अकाउंट सेलेक्ट करने के लिए। तो आशी राय, ये है मेरा वो यूट्यूब अकाउंट। सो मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ एंड देन स्क्रॉल करके हम यहाँ क्लिक करेंगे कंटिन्यू पे। एंड दैट्स इट दोस्तों, कंटिन्यू पे क्लिक करते ही हमने सक्सेसफुली अपना यूट्यूब अकाउंट Pabbly कनेक्ट के साथ कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद यह हमसे पूछ रहा है चैनल, हमारा यूट्यूब चैनल। तो मेरे इस अकाउंट पे सिर्फ एक ही यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है आशी राय, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं ये एक ही यूट्यूब चैनल है। सो मैंने यहाँ पे उस चैनल को सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद ये हमसे पूछ रहा है मैक्स रिजल्ट, और यहाँ हम नीचे दिए गए एक बार हेल्प टेक्स्ट को पढ़ते हैं। तो यहाँ पे ये हमसे कह रहा है the max results parameter specifies the maximum number of items that should be return in the result set. Acceptable values are one to hundred, inclusive the default value is twenty. So यहाँ पे हमें बता रहा है कि हमें मैक्स रिजल्ट में वो एक नंबर ऐड करना है, वो एक वैल्यू ऐड करनी है जितने रिस्पॉन्सेज हम, जितने रिजल्ट्स अपने यूट्यूब चैनल से Pabbly कनेक्ट में कलेक्ट करना चाहते हैं। और जो एक्सेप्टेबल वैल्यूज़ है वो एक से लेके हंड्रेड के बीच में हो सकती हैं। तो यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू ट्वेंटी की एंड देन क्लिक करता हूँ save and send test request पे।
तो save and send test request पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे एक रिस्पॉन्स रिसीव होता है जो हमें एक कमेंट का दिखाई दे रहा है, जो है यहाँ पे हमें दिख सकता है कि स्निप ऑथर डिस्प्ले नेम के आगे दिख सकता है। यहाँ पे कमेंट करने वाले यूज़र का name Akash Velkar and then जो स्निप टेक्स्ट ओरिजिनल के सामने दिख सकता है वो कमेंट जो उसने किया था, या टेक्स्ट ओरिजिनल या फिर टेक्स्ट डिस्प्ले के सामने हम देख सकते हैं वो कमेंट जो यहाँ पे इस यूज़र ने किया था आकाश वेलकर ने। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पे दिखाता हूँ कि ये एक वीडियो है मेरे पास लिटिल बर्ड की, एंड then इस सेम वीडियो पे आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे वो सेम यूज़र के नेम से यहाँ पे एक कमेंट है आकाश वेलकर के नेम से जो था नाइस वीडियो। तो जैसे ही हमने save and send test request पे क्लिक किया दोस्तों, तो यूट्यूब ने जो हमारे रिसेंट कमेंट का डेटा था हमारे यूट्यूब चैनल पे, उसका डेटा Pabbly कनेक्ट ने यहाँ पे कलेक्ट कर दिया है, कर लिया है। सो यहाँ पे इस Automation को सेटअप करने की जो हमारी दो स्टेप थी, जिसमें हमारी पहले स्टेप थी यूट्यूब और Pabbly कनेक्ट, इन दोनों को ही आपस में कनेक्ट करने की, और दूसरी स्टेप थी हमारे यूट्यूब चैनल पे कमेंट होने वाले एकदम रिसेंट कमेंट का जो डेटा है उसे Pabbly कनेक्ट में कलेक्ट करने की। ये दोनों ही स्टेप हमने सक्सेसफुली यहाँ पे कंप्लीट कर लिए हैं। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अपनी थर्ड और फाइनल स्टेप की तरफ, जिसमें हम अपने इस Automation इस पूरे वर्कफ्लो में कुछ कंडीशंस ऐड करेंगे। जैसे कि मान लीजिए किसी यूज़र ने कमेंट किया है नाइस वीडियो, जैसे कि हम यहाँ देख सकते हैं कि आकाश भेलकर इस यूज़र ने यहाँ पे कमेंट किया है नाइस वीडियो। तो हमारे चैनल पे नाइस वीडियो कमेंट रिसीव होने पे हम किस तरीके का कमेंट जो है वो रिप्लाई में ऐड करना चाहते हैं। अगर यूज़र अपने कमेंट में वर्ड यूज़ करता है जैसे प्राइसिंग डिटेल्स या फिर सब्सक्रिप्शन डिटेल्स, तो ऐसे वर्ड यूज़ करने पे हम अपने यूज़र के जो कमेंट है उस पर किस तरीके का रिप्लाई कर सकता है एंड सो ऑन। हम जितनी चाहे उतनी कंडीशंस यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके की कंडीशंस लगाने के लिए हमें यहाँ पे Pabbly कनेक्ट पे अपने वर्कफ्लो में यूज़ करना होगा Pabbly कनेक्ट के एक फीचर का, जिसका नाम है राउटर। तो हम स्क्रॉल करके नीचे आते हैं अपनी एक्शन विंडो पे और यहाँ चूज ऐप्स में सर्च करते हैं router. So router by Pabbly, ये चूज ऐप्स में हमारे एक्शन विंडो में सेलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि route one, route two and then so on. So यहाँ पे राउटर जो है ये हमें हेल्प करता है अपने वर्कफ्लो में, अपने Automation में कुछ कंडीशंस ऐड करने के लिए। सो यहाँ पे हम देख सकते हैं रूट वन, तो ये राउटर की हेल्प से हम अपने इस वर्कफ्लो में, इस Automation में कुछ नए रूट्स क्रिएट कर सकते हैं कि अगर ऐसा हो तो इस रूट से जाए, अगर ऐसा हो तो इस रूट से जाए। सो यहाँ पे हम आते हैं रूट वन पे और फॉर एग्जांपल मैं इस रूट वन को जो है इसे रीनेम करता हूँ और एग्जांपल के लिए इसे नेम देता हूँ थैंक यू मैसेज. इसे करते हैं update. So thank you message यहाँ पे इस फर्स्ट रूट को मैं नाम दिया है। सेकेंड रूट को मैं नाम देता हूँ प्राइसिंग डिटेल्स, प्राइसिंग डिटेल्स, इसे करते हैं अपडेट। और यहाँ पे मैं एक और रूट ऐड करता हूँ, ऐड रूट पे क्लिक करके थर्ड रूट, और यहाँ पे इसे नाम देता हूँ टेक्निकल इशू।
टेक्निकल इश्यूज और क्लिक करता हूँ अपडेट पे। सो एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे अपने इस Automation में तीन रूट्स क्रिएट कर रहे हैं। पहले का नाम दिया थैंक यू मैसेज, दूसरा प्राइसिंग डिटेल और तीसरा टेक्निकल इशू। सो यहाँ पे इन रूट्स पे अब मैं इन रूट्स में डिफाइन करूँगा, एक्शन स्टेप्स ऐड करूँगा और इस वर्कफ्लो को बताऊँगा कि अगर कोई मुझे थैंक यू मैसेज अगर आता है तो यहाँ पे कंडीशन ऐड करूँगा, अगर वो कंडीशन फुलफिल होती है तो मुझे क्या करना है, मुझे किस तरीके का रिप्लाई अपने उस यूट्यूब कमेंट पे ऐड करना है। सो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं सेट फिल्टर पे और सेट फिल्टर की में पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे आ चुका है एक्शन विंडो में फिल्टर। तो यहाँ पे हम फिल्टर लगाएंगे, वो कंडीशन लगाएंगे जिस पे हम चाहते हैं कि थैंक यू मैसेज का जो रिप्लाई है वो ऐड हो। सो हम यहाँ पे सिलेक्ट लेबल पे जो हमें यूट्यूब से हमें कमेंट का रिस्पांस रिसीव हुआ है उस रिस्पांस को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे टेक्स्ट डिस्प्ले में हमारे पास वो रिस्पांस एंड देन जो यहाँ पे जो फिल्टर का टाइप है वो फिल्टर का टाइप ऐड करेंगे। सो यहाँ पे हम फिल्टर टाइप में ऐड करते हैं कंटेंट्स, कि अगर रिस्पॉन्स में यहाँ पे वैल्यू एंटर की गई वैल्यू कंटेन करती है तो हमें क्या करना है। सो यहाँ पे मैं वैल्यू में ऐड कर देता हूँ, क्योंकि एक थैंक यू मैसेज है तो मैं थैंक यू से रिलेटेड वर्ड ऐड करता हूँ कि अगर फॉर एग्जांपल किसी यूज़र ने कमेंट किया thank you for this video, तो यहाँ पे मैं एंटर, एंटर करता हूँ थैंक यू। देन यहाँ पे मैंने एक कंडीशन लगाई है, मैं यहाँ पे प्लस कर इस पर और कंडीशन पे क्लिक करता हूँ, फिर से एक बार लेबल में सिलेक्ट करता हूँ उन लेबल्स को, उस रिस्पॉन्स को जो मुझे रिसीव हुआ था कमेंट का, टेक्स्ट डिस्प्ले, फिल्टर टाइप हम करते हैं कंटेंट, और अगर किसी कोई यूज़र थैंक यू अगर कह रहा है तो हो सकता है वो कहे नाइस वीडियो। सो अगर किसी यूज़र ने नाइस वीडियो ये कमेंट किया है तो हमें क्या करना है, एक और कंडीशन ऐड करता हूँ, क्लिक करता हूँ और पे एंड देन यहाँ पे उस कमेंट के रिस्पॉन्स को मैप करता हूँ फिर से टेक्स्ट डिस्प्ले एंड यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ फिल्टर टाइप में कंटेन, और यहाँ पे वैल्यू मैं ऐड करता हूँ अगर कोई यूज़र थैंक यू कह रहा है, नाइस वीडियो कह रहा है, अगर really this video was really helpful, अगर कोई भी किसी यूज़र के कमेंट में अगर हेल्पफुल वर्ड है तो भी हम इस सेम रूट का यूज़ करेंगे। सो यहाँ पे राउट हमने सबसे पहले यूज़ किया यहाँ पे एक राउटर बाय Pabbly, राउटर इस टूल का Pabbly कनेक्ट किए एंड देन हमने यहाँ पे इस Automation में इस वर्कफ्लो में कुछ रूट्स क्रिएट किए, जिसमें पहला रूट का नाम दिया हमने थैंक यू मैसेज, और यहाँ पे थैंक यू मैसेज के इस रूट पे हमने यहाँ पे कुछ कंडीशन सेट की कि अगर जो हमारा कमेंट है उसमें कोई user thank you, nice video या फिर हेल्पफुल ऐसे वीडियो ऐसे वर्ड्स का यूज़ करता है तो हम क्या कमेंट करना चाहते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे तीन जो एग्जाम तीन कंडीशंस ऐड की है, जैसे थैंक यू की, नाइस वीडियो की और हेल्पफुल की। आप चाहे तो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ पे कुछ और कंडीशंस भी ऐड कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पे अब डिफाइन करना है कि अगर ये कंडीशंस हो तो हमें क्या करना है। तो इसके लिए हम नीचे आएंगे ऐड एप्लीकेशन के बटन पे। ओके, जस्ट अ सेकंड, यहाँ पे इन कंडीशंस को ऐड करने के बाद हम यहाँ क्लिक करेंगे save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे कंडीशन जो है ये ट्रू बता रहा है, क्योंकि जो टेस्ट रिस्पॉन्स हमें रिसीव हुआ था जिस कमेंट का, उस वो कमेंट था नाइस वीडियो। सो इस कमेंट में नाइस वीडियो ये टर्म, ये वर्ड्स यूज हुए थे और यहाँ पे हमने कंडीशन लगाई है नाइस वीडियो की, यानी कि हमने यहाँ टेस्ट करके देखा कि जो हमारी कंडीशन हमने ऐड की है ये सक्सेसफुली काम कर रही है। सो यहाँ पे इस कंडीशन को ऐड करने के बाद हम यहाँ क्लिक करेंगे ऐड एप्लीकेशन पे एंड then choose apps में यहाँ सर्च करेंगे एक बार फिर से यूट्यूब। यूट्यूब सेलेक्ट करने के बाद हम आएंगे एक्शन इवेंट्स पे और एक्शन इवेंट्स में हमें यहाँ कई सारे एक्शन इवेंट दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से एक एक्शन इवेंट है रिप्लाई टू कमेंट। तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे रिप्लाई टू कमेंट पे और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही ये फिर से हमें कह रहा है अपना यूट्यूब अकाउंट कनेक्ट करने के लिए, लेकिन हम अपने पिछले स्टेप में ही अपना यूट्यूब अकाउंट कनेक्ट कर चुके हैं। तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे चूज एग्जिस्टिंग कनेक्शन और क्लिक करेंगे सेव पे। सो यहाँ पे हमने फिर से अपना यूट्यूब अकाउंट सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद हमें यहाँ पे कुछ फील्ड दिखाई दे रही है। पहले फील्ड है रिप्लाई टेक्स्ट। तो यहाँ पे हमने एक्शन विंडो पे हमने सिलेक्ट किया action event reply to comments पे और यहाँ पे हमें एंटर करना है वो टेक्स्ट जो हम अपने रिप्लाई में अपने यूज़र्स को यूज़र्स के कमेंट पे ऐड करना चाहते हैं। सो हमने यहाँ पे डिफाइन किया था, जो कंडीशन हमने लगाई थी वो लगाई थी थैंक यू मैसेज की, कि अगर कोई user thank you, nice video या हेल्पफुल ऐसे वर्ड्स अपने कमेंट में यूज़ करता है तो उन्हें हम क्या रिप्लाई सेंड करना चाहते हैं, उनके कमेंट्स पे क्या रिप्लाई करना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं चाहता हूँ जो मेरा रिप्लाई हो वो स्टार्ट हो हेलो एंड हेलो के बाद यहाँ आ जाए उस यूज़र का नेम। सो यहाँ पे यूट्यूब से हमें जो रिस्पॉन्स रिसीव हुआ था उसमें हमें रिसीव हुआ था कमेंट करने वाले यूज़र का नेम। तो यहाँ से उस नेम को हम यहाँ पे मैप करेंगे। इसके बाद हम कॉमा लगा के नेक्स्ट लाइन पे आते हैं और यहाँ पे कमेंट क्रिएट करता हूँ, glad you like the video video thanks for watching, thanks for watching. So यहाँ पे मैंने एक कमेंट ऐड किया है मेरे इस यूट्यूब के रिप्लाई में, आई मीन रिप्लाई क्रिएट किया है कि अगर कोई user, just a second sorry मैंने यहाँ पे इसे डिलीट कर दिया, कि अगर कोई यूज़र, अगर कोई कमेंट करने वाला यूज़र हमें इन जो कंडीशन हमने सेटअप किया है इन कंडीशंस के बेसिस पे यहाँ पे कोई कमेंट करता है, जैसे कि कंडीशन हमने जो लगाई थी थैंक यू मैसेज के लिए, अगर कोई user thank you, nice video या हेल्पफुल ऐसे वर्ड्स अपने कमेंट में यूज़ करता है तो उसके कमेंट पे हम ये रिप्लाई करेंगे हेलो एंड then उस कमेंट करने वाले यूज़र का name Akash Belkar, glad you like the video, thanks for watching. तो ये कमेंट हमने यहाँ पे ऐड किया है। इसके बाद हमें ये पूछ रहा है रिप्लाई टेक्स्ट के बाद कमेंट आईडी कि कौन से कमेंट का जो है वो हम रिप्लाई करना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे कमेंट आईडी के फील्ड पे और यूट्यूब से हमें जो रिस्पांस रिसीव हुआ था उस रिस्पांस में हमें रिसीव हुई थी कमेंट की आईडी। तो यहाँ से हम सेम कमेंट आईडी को यहाँ पे मैप कर देंगे एंड देन हम यहाँ क्लिक करेंगे save and send test request पे। So save and send test request पर क्लिक करते ही हमें यहाँ पे एक रिस्पांस दिखाई दे रहा है जो कि हमें एक पॉजिटिव रिस्पांस दिखाई दे रहा है। जो हमें अब रिस्पांस में हम देख सकते हैं कि hello Akash Belkar, glad you like the video, thanks for watching. ये कमेंट हमने इस यूज़र के कमेंट पे कर दिया है। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं अपने यूट्यूब अकाउंट के उस कमेंट पे और वहाँ चल के देखते हैं कि क्या उस यूज़र को कोई उसके कमेंट पे रिप्लाई रिसीव हुआ है या नहीं। तो हम आते हैं अपने यूट्यूब चैनल पे। तो ये था वो कमेंट दोस्तों आकाश बेलकर इस यूज़र ने जो किया था नाइस वीडियो का। हम इस पेज को करते हैं एक बार रिफ्रेश।
और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं आकाश भेलकर इस यूज़र ने जो कमेंट किया था नाइस वीडियो, इसके अगेंस्ट हमें यहाँ पे इस कमेंट पे एक रिप्लाई ऐड हुआ मिल चुका है, जो रिप्लाई है हेलो आकाश भेलकर, यानी कि कमेंट करने वाले यूज़र का name, glad you like the video, thanks for watching. वो सेम कमेंट दोस्तों जो अभी अभी हमने यहाँ पे इस राउटर की इस कंडीशन पे सेटअप किया था, यानी कि हमने देखा कि जो हमने पूरा रूट सेटअप किया, एक न्यू रूट सेटअप किया अपने इस Automation में कि thank you messages के लिए जो कंडीशन हमने ऐड किए, ये कंडीशंस फुलफिल होने पर ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम पे यूज़र के कमेंट करते ही उसके कमेंट पे हम एक रिप्लाई सेंड कर देंगे। तो यहाँ पे ये बात हुई हमारी एक कंडीशन की। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ डन पे। यहाँ पे हमने एक रूट सेटअप किया था थैंक यू मैसेज का, तो हमने उसकी कंडीशंस यहाँ पे ऐड की है। उसके बाद हम आते हैं अपने दूसरे रूट पे जो थी प्राइसिंग डिटेल्स। तो हम यहाँ क्लिक करते हैं सेट फिल्टर पे, और फिल्टर पे यहाँ पे सिलेक्ट लेबल में फिर से सिलेक्ट करते हैं डिस्प्ले टेक्स्ट को। सो यहाँ पे हमारे पास है display text and then filter type पे हम फिर से सिलेक्ट करेंगे कंटेंट, और यहाँ पे एंटर करनी है कि प्राइसिंग डिटेल से रिलेटेड अगर कोई कमेंट यूज़र कमेंट करता है तो हम क्या रिप्लाई सेंड करना चाहते हैं। तो उससे रिलेटेड कुछ वर्ड्स जो यूज़र यूज़ कर सकता है हम यहाँ पे एंटर करते हैं, जैसे प्राइसिंग डिटेल, प्राइसिंग डिटेल्स यहाँ पे ऐड करते हैं और कंडीशन, सिलेक्ट लेबल, फिर से सिलेक्ट करते हैं text display, filter type contains और कॉस्टिंग। अगर कोई यूज़र अपने वीडियो में कॉस्टिंग इस वर्ड का यूज़ करता है, या फिर सब्सक्रिप्शन प्लान में एक और ऐड करता हूँ यहाँ पे सिलेक्ट लेबल में, यहाँ पे मैं मैप करता हूँ पहले टेक्स्ट डिस्प्ले को contains subscription plan, subscription plan. So अगर कोई यूज़र अपने कमेंट में प्राइसिंग डिटेल्स, कॉस्टिंग या सब्सक्रिप्शन प्लान इस तरीके के वर्ड्स यूज़ करता है, तो यहाँ पे हमने कंडीशन लगाई, तो हम बताएं इस Automation को, इस वर्कफ्लो को कि हम क्या कमेंट करना चाहते हैं। हम यहाँ पे क्लिक करते हैं save and send test request पे, और यहाँ पे जो हमें रिस्पॉन्स रिसीव होगा वो एक फॉल्स रिस्पॉन्स रिसीव होगा। यहाँ पे हमें बता रहा है कंडीशन इज फॉल्स, क्योंकि जो टेस्ट डेटा हमने रिसीव किया Pabbly कनेक्ट में यूट्यूब कमेंट का, वो था नाइस वीडियो के लिए। एंड then इस कमेंट में इन सभी प्राइसिंग डिटेल्स, कॉस्टिंग या सब्सक्रिप्शन प्लान ऐसे कोई वर्ड्स यहाँ पे यूज़ नहीं हुए हैं। तो यहाँ पे हम स्क्रॉल करके नीचे आते हैं और यहाँ पे क्लिक करते हैं ऐड एप्लीकेशन के बटन पे, और यहाँ चूज ऐप्स में हम फिर से सर्च करेंगे एक बार यूट्यूब। यूट्यूब एक्शन इवेंट पे हम सिलेक्ट करेंगे एक बार फिर से रिप्लाई टू कमेंट, क्योंकि हम अपने कमेंट्स पे रिप्लाई करना चाहते हैं, और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद फिर से सिलेक्ट करेंगे चूज एग्जिस्टिंग कनेक्शन और क्लिक करेंगे सेव पे।
सेव पे क्लिक करने के बाद ये हमसे पूछ रहा है रिप्लाई टेक्स्ट कि अगर हमें हमारे जो कमेंट हमें रिसीव हो रहे हैं उसमें प्राइसिंग डिटेल्स, कॉस्टिंग या सब्सक्रिप्शन प्लान ऐसे कुछ टेक्स्ट हो तो हम आ, क्या कमेंट करना चाहते हैं, उन कमेंट्स का क्या रिप्लाई करना चाहते हैं। तो यहाँ पे रिप्लाई टेक्स्ट में मैं चाहता हूँ स्टार्ट हो, फिर से एक बार हेलो, एंड then हम यहाँ पे मैप कर देते हैं फिर से हमारे कमेंट करने वाले यूज़र का नेम। यहाँ पे display name, please visit please visit W W W dot Pabbly dot com Pabbly dot com for more details. तो मैं चाहता हूँ ये कमेंट जाए जब भी कोई user pricing details, subscription plan या कॉस्टिंग के बारे में कमेंट करे। सो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, एंटर करता एंटर करता हूँ यहाँ पे रिप्लाई टेक्स्ट का मैसेज, एंड then ये हमसे पूछ रहा है कमेंट आईडी। तो यहाँ पे यूट्यूब से जो रिस्पॉन्स हुआ था, रिसीव हुआ था, वहाँ से हमें मिली थी कमेंट आईडी। तो हम फिर से उस कमेंट आईडी को यहाँ पे मैप कर देंगे। हमारे पास यहाँ कमेंट आईडी और क्लिक करेंगे save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करते ही हमें यहाँ देख सकते हैं कि जो हमें टेस्ट कमेंट हमने रिसीव किया था उस सेम कमेंट पे एक और कमेंट हो चुका है, रिप्लाई एक और रिप्लाई ऐड हो चुका है जो कहता है हेलो आकाश बिलकर, यानी कि वो कमेंट करने वाले यूजर का name, please visit W W W dot Pabbly dot com for more details. So यहाँ पे हम आते हैं अपने यूट्यूब चैनल पे एंड then एक बार करते हैं फिर से इस वीडियो के पेज को रिफ्रेश। और जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं उस सेम कमेंट पे यहाँ पे एक बार फिर से अब हमें दो रिप्लाई दिखाई दे रहे हैं। पहले थैंक यू मैसेज वाला रिप्लाई था एंड then यहाँ पे अभी जो हमें नया रिप्लाई ऐड किया था जो था हेलो आकाश बेलकर, यानी कि कमेंट करने वाले यूज़र का name, please visit W W W dot Pabbly dot com for more details. So यहाँ पे आप सोच रहे होंगे कि नाइस वीडियो के नीचे हमने यहाँ पे ये जो हमने Pabbly कनेक्ट पे यहाँ पे कंडीशन तो ऐड की थी, तो नाइस वीडियो के नीचे यहाँ पे ये कमेंट ऐड क्यों हुआ है? तो मैं आपको बता दूं, क्योंकि अभी हम ये वर्कफ्लो सेटअप कर रहे हैं और यहाँ पे हमने एक test response save and send test request की थी, इस वजह से यहाँ पे उस सेम कमेंट के नीचे यहाँ पे ये कमेंट ऐड हुआ है। अदरवाइज जब हम अपने चैनल पे किसी और कमेंट में प्राइस डिटेल्स या जो कंडीशनल वर्ड्स हमने यहाँ पे एंटर की है इस तरीके के वर्ड्स रिसीव करेंगे तो ही ये इस तरीके का जो कमेंट है उनके कमेंट्स के रिप्लाई पे ऐड होगा। सो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं डन पे। इसके बाद हम आते हैं अपने लास्ट रूट पे जो हमने सेटअप किया था टेक्निकल इश्यूज़ के लिए। तो हमारे कमेंट में कोई यूज़र जो है वो टेक्निकल इश्यूज़ या फिर एरर या फिर इशू ऐसे कुछ इस वर्ड के साथ कमेंट करता है, उसके कमेंट में कुछ इस तरीके के वर्ड होते हैं, तो हम किस तरीके का रिप्लाई उन कमेंट्स पे ऐड करना चाहते हैं। सो, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ सेट फिल्टर पे और एक बार फिर से हम सेम स्टेप्स फॉलो करेंगे। तो सिलेक्ट लेबल में से हम यहाँ पे मैप करेंगे हमारे जो कमेंट का टेक्स्ट था, डिस्प्ले टेक्स्ट, एंड then इस पर फिल्टर टाइप पे लगाएंगे कंटेन्स एरर। यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ, अगर वहाँ पे उस कमेंट के टेक्स्ट में एरर वर्ड ये एडेड हो। एक और कंडीशन ऐड करते हैं हम यहाँ पे, फिर से मैप करते हैं जो हमारा टेक्स्ट डिस्प्ले टेक्स्ट था कमेंट का, कंटेन्स इशू, सो यहाँ पे मैं दो कंडीशंस ऐड की है कि अगर जो कमेंट मुझे रिसीव हो रहा है मेरे यूट्यूब चैनल पे, उन कमेंट्स में एरर या इशू इस तरह के वर्ड्स हो तो हमें क्या करना है। सो यहाँ पे हम पहले क्लिक करते हैं save and send test request पे। ये रिस्पॉन्स हमें फॉल्स दिखा रहा है एंड कंडीशन एरर, क्योंकि जो हमारा टेस्ट रिस्पॉन्स है यहाँ पे, यहाँ पे एरर या इशू इस तरीके का कोई वर्ड इस टेस्ट कमेंट पे नहीं है। सो हम यहाँ पे सॉरी से फिर से आते हैं सेट फिल्टर पे। तो यहाँ पे हमने ये जो कंडीशन थी ये लगाई थी एरर और इशू इन वर्ड्स पे। इसके बाद हम क्लिक करते हैं नीचे ऐड एप्लीकेशन पे एंड then यहाँ पे ऐड करते हैं कि अगर एरर या इशू इस तरीके के वर्ड्स हमें कमेंट पे रिसीव हो तो हम किस तरीके की रिप्लाई सेंड करना चाहते हैं उन कमेंट्स पे। तो यहाँ पे हम फिर से सर्च करते हैं YouTube, YouTube and then action event में हम सेलेक्ट करते हैं रिप्लाई टू कमेंट और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। सो कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद चूज एग्जिस्टिंग कनेक्शन और फिर क्लिक करेंगे सेव पे। सेव पे क्लिक करते ही हमने यहाँ पे फिर से अपना यूट्यूब अकाउंट कनेक्ट कर लिया है। रिप्लाई टेक्स्ट में अगर हमें कमेंट में एरर या इशू, कोई यूज़र एरर या इशू इन वर्ड्स का यूज़ करता है कमेंट में, तो हम किस तरीके का रिप्लाई यहाँ पे टेक्स्ट करना चाहते हैं, रिप्लाई सेंड करना चाहते हैं उन कमेंट्स पे। तो हम चाहते हैं रिप्लाई स्टार्ट हो hello, just second, hello and then map कर देते हैं हमारे यूज़र का नेम एंड then हम चाहते हैं for any issues please contact us, contact us at admin at the rate Pabbly dot com. For any issues please contact us at admin at the rate Pabbly dot com. तो मैं चाहता हूँ कि हेलो एंड then आ जाए यूज़र का नेम, कमेंट करने वाले यूज़र का नेम एंड then मेरा मैसेज स्टार्ट हो for any issues please contact admin, contact us at admin at the rate Pabbly dot com. ये कमेंट, ये रिप्लाई, ये रिप्लाई मैं सेंड करना चाहता हूँ उन कमेंट्स पे। देन हम फिर से हम मैप कर देते हैं हमारी कमेंट की आईडी, कमेंट आईडी, और यहाँ हम क्लिक करते हैं सेव पे। इस बार हम save and send test request नहीं करेंगे, सिंपली सेव पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ क्लिक करेंगे डन पे। सो डन पे क्लिक करते ही यहाँ पे हमने सक्सेसफुली ये जो हमारा पूरा Automation था, ये जो पूरा वर्क फ्लो था, ये हमने यहाँ पे सेटअप कर लिया है। तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी यूट्यूब वीडियो पे, वहाँ चल के इस पूरे Automation को हम टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास एक यूट्यूब वीडियो, सो इस यूट्यूब वीडियो पे मैं यहाँ पे एक अनदर अकाउंट से लॉगिन करके इन वीडियोस पे कुछ कमेंट्स ऐड करता हूँ। ओके, सो यहाँ पे मैंने ओपन कर लिया है आकाश भिलकर इस यूज़र का अकाउंट एंड then यहाँ पे इस वीडियो पे पहले हमने कमेंट किया था नाइस वीडियो। मैं यहाँ पे एक, एक कमेंट करता हूँ, एक न्यू कमेंट जो क्या स्टार्ट होता है I am facing an issue with my workflow.
सो ये just second, workflow, I am facing an issue with my workflow. So यहाँ पे मैं ये कमेंट करता हूँ, ये कमेंट ऐड करता हूँ इस वीडियो पे। ओके, सो आकाश भेलकर इस यूज़र की आईडी से हमें अपने यूट्यूब चैनल पे एक कमेंट रिसीव हुआ है। तो चलिए दोस्तों, अब हम वेट करते हैं कुछ ही मिनटों का, और कुछ ही मिनटों बाद हम देखते हैं कि क्या हमें यहाँ पे इस कमेंट के अगेंस्ट पे कोई नया रिप्लाई मिलता है या नहीं। और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि दो ही मिनट में वेट करने के बाद जिस यूज़र ने आकाश भेलकर के ने हमारी वीडियो पे एक कमेंट किया था, जो किया था I am facing an issue with my workflow, इस कमेंट पे ऑटोमेटिकली एक रिप्लाई यहाँ पे हमें रिसीव हो चुका है जो कहता है हेलो आकाश भेलकर, यानी कि कमेंट करने वाले यूज़र का name, for any issues please contact us at admin at the rate Pabbly dot com. वो सेम कमेंट रिप्लाई दोस्तों जिसकी कंडीशन हमने ऐड की थी कि अगर हमारे कमेंट में इशू ये वर्ड अगर कोई कमेंट यूज़र यूज़ करता है तो उसे हमें क्या रिप्लाई सेंड करता है। तो यहाँ पे हमने इस Automation को टेस्ट करके भी देखा दोस्तों, ये जो Automation है ये परफेक्टली काम कर रहा है। तो चलिए एक बार हम आते हैं Pabbly कनेक्ट पे और यहाँ आके देखते हैं कि हमने सिंपल सा Automation कैसे सेटअप किया। तो सबसे पहले हम आए Pabbly कनेक्ट पे और वहाँ आके हमने अपना यूट्यूब अकाउंट Pabbly कनेक्ट के साथ सक्सेसफुली कनेक्ट किया। उसके बाद हमने अपने ट्रिगर इवेंट में सिलेक्ट किया new comment on channel and then हमने यहाँ पे जो save and send test request पे क्लिक किया था, उसके बाद हमें रिसीव हुआ था हमारे रिसेंट कमेंट हमारे यूट्यूब चैनल पे। एंड then उसके रिस्पॉन्सेज में हमने देखा कि हमें रिसीव हुआ था कमेंट करने वाले यूज़र का नेम एंड then वो कमेंट का टेक्स्ट जो हम उस यूज़र ने कमेंट किया था। उसके बाद इस कमेंट के रिस्पॉन्सेज को रिसीव करने के बाद हमने यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में एक्शन विंडो में यूज़ किया राउटर का, और राउटर की हेल्प से हमने अपने इस Automation में, इस वर्कफ्लो में कुछ न्यू रूट्स क्रिएट किए। एंड then उन रूट्स के ऊपर हमने कुछ कंडीशंस ऐड की कि अगर कमेंट करने वाला यूज़र अपने वर्कफ्लो में, अपने सॉरी अपने कमेंट में थैंक यू या फिर ऐसे कुछ वर्ड्स यूज़ करता है, गुड वीडियो या हमारे कमेंट को अप्रिशिएट करता है, ऐसे कुछ वर्ड्स यूज़ करता है, तो हमने किस तरीके का कमेंट ऐड करना है। अगर कोई प्राइसिंग डिटेल्स के बारे में बात करता है तो हमें किस तरीके का कमेंट रिप्लाई में करना, रिप्लाई कमेंट पे करना है। अगर कोई टेक्निकल इश्यूज़ की बात करता है कमेंट्स में तो हमें उस कमेंट पे किस तरीके का रिप्लाई सेंड करना है। तो सिर्फ यही एप्लीकेशंस नहीं दोस्तों, Pabbly कनेक्ट की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं और अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी जिस पर क्लिक करके आप इस सेम वर्कफ्लो को अपने Pabbly कनेक्ट अकाउंट पे क्लोन कर सकते हैं और इस वर्कफ्लो को फ्री में यूज़ कर सकते हैं।
किसी भी तरीके के हेल्प या फीडबैक के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं admin at the rate Pabbly dot com पर या अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं इस लिंक पर। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, ऐसे ही कुछ Automation और इंटीग्रेशन से रिलेटेड ऑसम वीडियोस के लिए Pabbly हिंदी को सब्सक्राइब करें। तो आज की इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू.